नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर स्वागत करते हैं। दोस्तों आज की वीडियोस में हम बात करेंगे RAS इंटरव्यूज़ को लेके। आर.ए.एस भर्ती 2021 के साक्षात्कार के बारे में चर्चा आज की इस वीडियोस में करने वाले हैं। आपको बता दूं दोस्तों, लगभग यहाँ पे मेंस के रिजल्ट आए हुए नौ महीने यहाँ पे बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक यहाँ पे इसके साक्षात्कार के शेड्यूल्स rpsc के द्वारा नहीं डाले गए। हालांकि 30 तारीख तक यहाँ पे सब इंस्पेक्टर प्लाटून कमांडर भर्ती 2021 के साक्षात्कार लिए गए थे, उसके बाद में उसके परिणाम भी इंटरव्यू में सफल कैंडिडेट्स के जारी कर दिए गए हैं। लेकिन उसके बाद में शेड्यूल से rpsc के द्वारा RAS इंटरव्यूज़ का डाले जाने की बात कही गई थी, लेकिन अभी तक किसी प्रकार का अपडेट RAS इंटरव्यूज़ को लेके यहाँ पे सुनने को नहीं मिला। हालांकि यहाँ पे काफ़ी प्रकार के मल्टीमीडिया रिसोर्स से ये जानकारी जुटा पाए हैं कि इसके इंटरव्यूज़ के शेड्यूल्स जल्द यहाँ पे आगामी 15 तारीख तक या 15 और 20 के बीच में डाले जाने की बात कही गई है। लेकिन ये बात कितनी सच है कितनी नहीं है, इसका तो कोई एविडेंस हमारे पास में नहीं है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे एक रेफरेंस की तरफ लेके चलता हूँ, जो कि काफ़ी अभ्यर्थियों के द्वारा जिनका मेन क्वालिफाई है, मुख्यमंत्री को ज्ञापन दिया गया है और उस ज्ञापन में उन्होंने काफ़ी बेहद तरीके से यहाँ पे अपने जो टाइट एंटाइटल्स यहाँ पे भर्ती को किया है। आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं। हाल ही में RAS भर्ती 2021 के साक्षात्कार शीघ्र आरंभ करवाने के संबंध में ये जो है ज्ञापन माननीय मुख्यमंत्री महोदय के नाम से अभ्यर्थियों ने लिखा है। उपरोक्त विषय अंतर्गत निवेदन है कि RAS भर्ती 2021 के परिणाम घोषित हुए लगभग 9 महीने बीत चुके हैं, परंतु अभी तक साक्षात्कार rpsc के तहत शुरू किए जाने की बात नहीं कही गई है। लगभग इसमें मेंस क्वालिफाई कैंडिडेट्स 2200 से अधिक हैं, जो कि इंटरव्यूज के लिए यहाँ पे कॉल rpsc के द्वारा किए जाएंगे। दोस्तों आपको बता दूं, rpsc के द्वारा ये विज्ञप्ति जुलाई 2021 में जारी की गई थी। हालांकि उसके प्री मेंस भी यहाँ पे एग्जामिनेशंस लेने के बाद में मेंस के परिणाम के बाद भी यहाँ पे 9 महीने यहाँ पे बीत चुके हैं। विज्ञप्ति को जारी हुए लगभग 2 वर्ष यहाँ पे हो चुके हैं। परीक्षा के तीसरे चरण की शुरुआत भी यहाँ पे अभी तक नहीं हुई है। और ये भी कहा, ये भी माना जा रहा है कि कार्मिक विभाग के द्वारा जो rpsc के द्वारा RAS भर्ती के नए नोटिफिकेशंस की जो डिटेल्स है वो भी यहाँ पे rpsc को भेज दी गई है, लेकिन अभी तक rpsc ने नई वैकेंसीज का notification भी नहीं निकाला और जो पुरानी भर्ती है उसके इंटरव्यूज़ का शेड्यूल्स भी यहाँ पे जारी नहीं किया। तो इसको देखते हुए यहाँ पे ये जो अभियान है अभ्यर्थियों के द्वारा ट्विटर अभियान माने या फिर ज्ञापन अभियान माने, वो यहाँ पे अभ्यर्थियों को एक साथ मिलके ये अभियान चलाया जा रहा है। दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा यार, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि यहाँ पे इस प्रकार के लेटेस्ट अपडेट मैं आपको इस वीडियोस के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से देता रहता हूँ। दोस्तों आपको बता दूँ, ये जो भर्ती है इसको काफ़ी यहाँ पे अभ्यर्थियों के द्वारा ज्ञापन के माध्यम से भी यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री महोदय को अवगत करवाया गया है, ताकि इसके इंटरव्यू से जल्द से जल्द rpsc के द्वारा शेड्यूल्स के माध्यम से जारी किए जा सके।
दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी rpsc के बारे में थोड़ी जानकारी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो अन्य लोक सेवा आयोग हैं, संघ लोक सेवा आयोग है, इन दो वर्षों में 2021 और 22 की भर्तियाँ पूरी कर ली हैं, संपन्न करवा चुके हैं। जबकि rpsc की अगर बात करें तो एक भर्ती भी अभी तक पूरी नहीं हुई, जबकि rpsc का वार्षिक कैलेंडर यूपीएससी की तर्ज पर जारी कर सभी भर्तियों को समयबद्ध तरीके से पूरे करने की बात उसमें कही जा चुकी है। आयोग में सदस्यों की कमी के चलते हुए इस तरह के विलंब होने का मुख्य कारण यहाँ पे बताया जा रहा है। हालांकि अतः माननीय मुख्यमंत्री महोदय से ये भी अनुरोध है कि आयोग में सदस्य संख्या को भी यहाँ पे जल्द से जल्द यहाँ पे पूरा किया जाए ताकि साक्षरता की प्रक्रिया सुचारू रूप से संचालित यहाँ पे हो सके। हालांकि यहाँ पे अभी काफ़ी आपने सुना है कि ईडी के काफ़ी छापे यहाँ पे 28 जगह यहाँ पे rpsc मेंबर्स पे डाले गए हैं, तो ये भी एक मुद्दा हो सकता है कि इसको देखते हुए यहाँ पे चेयरमैन महोदय के द्वारा इस पे किसी प्रकार का डिसीजन यहाँ पे नहीं लिया जा रहा। हालांकि इस पे जल्द यहाँ पे शेड्यूल्स जारी होने की आशंका यहाँ पे दो दिन पहले जताई गई थी, लेकिन उसके बाद में वापस से इस प्रकार के मुद्दे यहाँ पे इश्यूज आए तो हो सकता है कि इसको मुद्दे को यहाँ पे देखते हुए यहाँ पे इसके शेड्यूल जाने की जो डाले जाने थे वो यहाँ पे अभी तक नहीं डाले गए। तो दोस्तों ये हमारे पास में आज की वीडियोस को एक रेफरेंस बना के मैंने आपके सामने डिस्कस करने की कोशिश की। इसी प्रकार से आप फर्स्ट इंडिया न्यूज़ का यहाँ पे भी जो टाइटल न्यूज़ है वो देख सकते हैं। आर.ए.एस भर्ती 2021 में सफल अभ्यर्थियों का साक्षात्कार का अभी इंतजार है। आखिर कब होंगे परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों के साक्षात्कार? अभ्यर्थियों के द्वारा पिछले लंबे समय से आयोग से साक्षात्कार करवाने की मांग की जा रही है। वहीं आज अभ्यर्थियों ने ट्विटर माध्यम के द्वारा भी एक अभियान शुरू किया गया और ट्विटर के जरिए साक्षात्कार करवाने की बात अभ्यर्थियों के द्वारा कही गई। दोस्तों ये हमारे पास में काफ़ी प्रकार के रिसोर्स, काफ़ी प्रकार के अभियान यहाँ पे अभ्यर्थियों के द्वारा चलाए गए, चाहे वो ज्ञापन हो चाहे वो ट्विटर माध्यम।